तो गैस आज से ठीक दो साल पहले मेने एक वीडियो बनाय था जिस पे मैंने आपको ये बताय था कि ब्लुटूथ पैनल जो होता है इस ब्लुटूथ पैनल को आप डायरेक्ट स्पीकर के साथ क्यों करेक्ट नहीं कर सकते हैं अगर आप इसको डायरेक्ट करके बजाते हैं तो यह क्यों स्लो बजता है और कैसे इसको डायरेक्ट स्पीकर के साथ करने पर कैसा इसका रियक्शन तो जी हां इस वीडियो में आपका अच्छा का सा response था और उसी वीडियो के भाद मैंने इसका पार्ट 2 का वीडियो बनाए जिस पे आपका बहुत सरा comments को मैंने cover किया था बहुत सरा comments का questions का answer दिया था जिस पर आपका सबसे common question यह था कि इसका आवाज जो है क्यों इतना slow आ रहा है और हम इसको के से बढ़ाएं तो part 2 के वीडियो में मैंने बताया था amplifier और pre amplifier के concept के बारे में तो जो हमारा bluetooth panel होता है वो basically एक pre amplifier होता है उसके साथ उसका जो frequency का output होता है मतलब उसका output होता है वो com power का होता है मतलब उसका frequency बहुत कम होता है उससे हम बड़े-बड़े speakers नहीं बजा सकते अगर लगाएंगे भी connect भी करेंगे तो भी वो slow ही बजेगा तो जो बड़े speaker से उनको बजाने के लिए हमें उसके साथ उसी लेवल का मतलब उसी power का उसी wattage का जो जितना बड़ा speaker लंगाएंगे उससाब से amplifier करना पड़ता है जो amplifier क्या करता है जो input का frequency होता है उसको बढ़ा देता है इन्हेंस कर देता है एंप्लिफाय कर देता है करने के बाद वो जो छोटा frequency pre amplifier से यानि Bluetooth पैनल से आ रहा था वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है जिससे कि हमारा इतने बड़े speaker भी बजते है लेकिन गईस फिर भी आपका थोड़ा बहुत comment आ रहा था और मैं पार्ट 3 का व लोग amplifier के साथ connect करते हैं तो क्या केसा response आता है लेकिन पार्ट 3 के वीडियो के बाद भी आपका थोड़ा बहुत डाउट रहे गया था और आज तक comment section पे आप मुझे वही बाते पूछे आ रहे हो तो जी हां guys यह जो series है इसका यह part 4 वीडियो होने वाला है और इसी series का मैंन तक मुझे पूछा जा रहे है उसी question का मैं answer करने वाला हूं और वो question है कि भाई साब यह जो speaker का sound है इसका हम बढ़ाएं कैसे speaker का sound को हम कैसे बढ़ाएं हाँ तो speaker का sound को बढ़ाने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा जैसा कि मैं पहले बता रहा हूं इसके साथ आपको amplifier connect करना पड़ेगा बीना amplifier के आप एक pre amplifier से कैसे भी हो speaker को loud sound में नहीं बजा सकते लेकिन यह जो amplifier है यह सुनने में बहुत एकदम ऐसा लग रहा होगा और भाई amplifier कहां से लाएं लेकिन नहीं एक single transistor के मदद से भी amplifier बना सकते हो लेकिन आज के इस वीडियो के मदद से मैं आपको बनाना शिखाऊंगा एक ऐसा अच्छा amplifier जिसको आप हर कहीं यूज कर सकते हो 5V से लेकि 12V तक आपके इसाब साफ इसको बैटरी से चला सकते हो, ट्रानस्परमर लगा के चला सकते हो कैसे भी चला सकते हो 20-25W का speaker चला सकते हो 10-10W के 2 speaker चला सकते हो, यह सब कर सकते हो यह kit के साथ और यह है वेक्वियट जिसको हमने बनाया है, और इसी वीडियो में मैं आपको बनाना सिखाऊंगा ये वाला किट को इसी को गाइस आप Bluetooth पैनल के साथ जो है connect करके अच्छा खासा speaker का मजा ले सकते हो बड़े-बड़े speakers भी आप से बजा सकते हो जिससे आपका ये वाला question तो हल हो जाए कि भाई इसका आवाज कैसे तेज करें इस वीडियो में और जो circuit है अगर मैं इसको आप ऐसे बता दिया कि इसको ऐसे जोड़ो उसको ऐसे जोड़ो तो बहुत दिक्कत हो जाएगा और वीडियो ना जाने कितना लंबा हो जाएगा और हो सके आपको बीच-बीच में समझ में भी ना इसका connection वगएरा देखके तो डाइग्राम स्टेड आराम से जो है इसको डिजाइन कर सकते हैं इस पर क्या-क्या components लगने वाले हैं सब कुछ आपको डाइग्राम स्टेडी में मिल जाएगा तो लेट्स टार्ट डाइग्राम स्टेडी तो गाईज यह है CD6283 का IC का जो है पिन डाइग्राम जो लोग इलेक्रोन्स का थोड़ा बहुत जानकारी रखते हैं समझ रखते हैं उनके लिए यह बहुत जरूरी है एक सरकुट डिजाइन करने के लिए लेकिन अगार आप ऐसे करना चाहते हैं तो यह रहा आपके लिए सिधा-सिधा डाइग्राम और इस डाइग्राम पर आपको अच्छे से सब देख जाएग कि कैसा इसका connection है, क्या-क्या components use किया गया है और इसका grounding किस तरीके से किया गया है So guys, यहाँ पर pin 1 से शुरू करते हैं यहाँ पर जैसे आप देख सकते हैं, pin 1 से यह जो symbol जितने सारी दिख पा रहे होंगे यह, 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 यह सब guys जो है हमारे capacitors हैं और इस capacitor का यह जो bend का side आप देख पा रहे होंगे यह है capacitor का negative side और यह है capacitor का positive side और guys, मैं यहाँ पर आपको एक capacitor दिखा भी देता हूँ यह, जैसे कि आप देख सकते हैं, यह capacitor है इसका यह वाला जहाँ पर यहाँ पर एक black पट्टी का निशान है और इस तरफ से एक pin है यह pin है आपका negative का और यह pin जहाँ पर कुछ भी नहीं है यह वाला pin यह है आपका positive का तो आज पर diagram यह जो capacitor है वो कुछ इस तरीके से यह कुछ इस तरीके से लगएगा यह था guys capacitor का बाकी diagram तो आपको Instagram पर मैं दे दूँगा जिसको देखके आप connection कर सकते हैं Instagram का link guys आपको description पर मिल जाएगा और यह था capacitor का पूरा funda इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर दो ही बस register यूज़ किया गया है 82 ohms 2 watt का register यहाँ पर 2 watt कोई ज़रूरी जी नहीं है speaker अगर आप यहाँ पर ज्यादा wattage के लगाते हैं और ज्यादा ampere का उससाब से आप power supply लगाते हैं तो यहाँ पर 2 watt लगाएगा basically जो होता है 10-10-20 watt का यहाँ पर speaker लग सकता है अगर आप full ratings यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर 2 watt का register लगाना ज़रूरी है लेकिन आप 10-10 watt का अगर लगा रहें speaker दोनों में 5-5 watt करके इसे लगा रहे हैं या फिर इसको आज़े mono यूज़ करें एक ही speaker लगा रहे हैं तो यहाँ पर आप quarter watt का भी लगा सकते हैं कोई दिक्कत वाले बात नहीं है और उसके बाद guys बात आता है इसके grounding की यहाँ पर देख सकते हैं जो grounding हुआ है grounding में यह जहाँ पर GND, GND और यहाँ पर इससे symbolic grounding का symbol दिया गया है इन सबको guys आपको आपस में एक wire के साथ short करना है और 12 volt का यहाँ पर positive input है तो यहाँ पर 12 volt का negative input के साथ connect करना है इसका मतलब होता है grounding का और यहाँ पर होता है audio input 1 audio input 2 तो यह audio input 1 और 2 क्या होता है L होता है और R होता है जो हमारे Bluetooth पैनल हो या फिर कोई भी audio jack हो उसमें ऐसे आपको तीन तार देखने के लिए मिलता है जिसमें से एक होता है left side का एक होता है right side का और बीच वाला होता है ग्राउंड का तो यह है इन दोनों में से किसी में भी आप L और R को connect दीजे मतलब left और right को किसी दोनों में भी connect कर दीजे और ground को जो है उसको ground के साथ इन ही में से किसी भी एक ground के साथ उसको sort कर दीजेगा आशा करता हूं आपको समझ में आ रहा होगा फिर भी मैं एक और बार grounding का जो है clear कर देता हूं यहां पर से जितने भी सारे grounding लिखा है उन सबको guys आपको आपस में एक बार sort करके plus 12 volt है मतलब positive 12 volt का input है यहां पर negative जो होता है 12 volt supply का उसके साथ connect करना है circuit को इससे सबसे design करते हैं अगर आपका कोई डाउट रह गया हो तो instagram पर मैं आपके लिए always available हो आप मुझे कभी भी message कीजिए मैं आपको जरूर हेल्फ करूंगा okay diagram study हो गया अभी देरी किस बात की components लेते हैं और इसको मैं आपको बाता आता हूं कि यहां पर जो है 100 माइक्रोफरेट 16 बोल्ट जितने सारे कापेशिटर से उन सबको आमने 16 बोल्ट यूज किया है आप 16 बोल्ड जो है माइक्रोफरेट को जिसको वन नानोफरेट भी बोलते हैं या स्वाइल टाइप जो इसे से चोटे-चोटे कैपसिटर से होता है मैं आगे आपको दिखा दूंगा वह आपको एक यूज करना है और 82 ohms का रिजिस्टर दो चाहिए होगा थाउजन माइक्रोफरेट का एक कैपसिटर चाहिए होगा जो कि हमारा पावर कैपसिटर लगेगा यहां पर आप इसको दो भी लगा सकते हैं पारलेल करके अच्छा रिजल्ट के लिए अगर आप ज्यादा वाटेज का जो स्पीक आईसी एक यूज करने वाले है और यह जो बासट तरहाशी आईसी यह तो बैसिकलिए बारा भोल्ट पे बच्टा है लेकिन कोई बात नहीं अगर आप इससे दसो आटके स्पीकर छोटे स्पीकर चलाते हो तीन इंच चार इंच के तो यह पांच बोल्ट शे बोल्ट नोव होल्ट पे भी आराम से काम करता है और यह बच जाएगा इसका पॉफोमेंस भी काइस काफी अच्छा रहता है चली अब इसको रियल में बनाते हैं और देखते हैं इसका साउंड वगेरा क्या के साथ आता है इसका साथ आता है इस एड़ एंड हमें जो रेजल्ट है वो कुछ ऐसा देखने मिला है हमारा सर्कृट जो है वह बनने के बाद कुछ इस तरीके से दिखता है आप देख सकते हैं इसके पीछे गाइस हमने कुछ इस तरीके से इसका कनेक्शन कर रखा है एक्स्ट्रा गाइस मैंने यहां पर एक 7805 का वोल्टेज रेगुलेटर ट्रैंजिस्टर लगाया है ताकि जब हम इसको 12 वोल्ट में चलाएं तो हमारा ब्लूटूथ पैनल भी 12 वोल्ट पे ना चलके 5 वोल्ट पे चले और हमारा ब्लूटूथ प बात करें तो डाइग्राम पर जितने भी सारे ग्राउंडिंग थे उन सारे ग्राउंडिंग स्कू मैंने आपको करके यहां पर नेगेटिब के साथ और आ vidéosिव सैब्लूथ खुमाद को दोनों साइड के हैं ओह लेफ्ट साइड और राइट सैड जो इंपूट है यह दोनों अप देख सकते हैं यह दोनों गैस और जो बीच वाला है वो ग्राउड का तो यहां पर अगर वह ग्राउंट का वयर यहां पर हमारा लग जाएगा कुछ इस तरीके से तो चलिए गाइस अभी देरी है इसकी टेस्टिंग की इसको टेस्ट करते हैं और इसके साथ में आपको दो-दो स्पीकर्स लगा के दिखाऊंगा फाइब बोल्ट पे इसको चला के दिखाऊंगा बा यहां पर इसके पीछे आपको जरूड हासा इजरूराना जरूर है आप देख सकते हैं याँ णपर हमने पर लिए के हैँ आप को फेलिए अच्यी ciao कुछ और मोडिफिकेशन के बाद आज यू कन सी हमारा सर्किट हो चुका है बिल्कुल रेडी आम पर हमने कनेक्टर लगा है यह जो कनेक्टर है यह स्पीकर के आउट्पुट के लिए कनेक्टर है और यहां पर से आप पांच बोल्ट हो या बारा बोल्ट हो सप्लाई दे सकते हैं यह जो दो कनेक्टर से हैं इन में से यह लगेगा ब्लूटूथ पैनल के ओडियो में और यह लगेगा ब्लूटूथ पैनल के पावर में अभी गाइस मैं आपको लगा के भी दिखा देता हू आज यू किन सी गाइज हमारा जो कनेक्षन है वो पूरा हो चुका है अभी इस पे हम स्पीकर कनेक्ट करेंगे और पावर सप्लाई देंगे देखे टेस्ट करते हैं कि कैसा क्या हमारा रिजल्ट जो है वह आ रहा है और कैसा हमारा पांच बोल पर बज़ता है या नहीं सब मैंने अथ descendants आप यहां पर यह 3 इंच में लिया है फहले इन 2 सपीकर को delta चला के दिकंटे है और उसके बाद इनी स्पीकर को आप 5 बोल्ट पर भी चला यह को बाद एक 4 इंच का वोफर कनेक्ट करेंगे और आपको बताएंगे अश्युखें सी गाइज कनेक्शन जो है वह सब रेडियो हो चुका है कि यो दोनों तार आप देख पारें गोए इन्हीं दो तारों में हमको सफलाई कनेक्ट करना है पहले तो गाइज मैं यहाँ पर यह जो 12 वोल्ट का इसमें 12 वोल्ट का सपलाई आ रहा है तो मैं इसमें 12 आपको इससे गाना चला का भी दिखाता हूं कि इससेट का भीझाना ओयता चाला काका बला का भीझा लेक का थाना भीझाना आज आज यहां पर जो है हमारा ब्लुटूद जो है ले हो रहा है गाना भी स्पीकर पर आ रहा है एक बडर मैं आपको इसका वोल्टेज जो है इन्पूट वोल्टेज चेक करके दिखा दे रहा हूं आज यह था बारा वॉल्ट सप्लाई में कैसे काम करता है अभी गैस मैं आपको इसको 5 बोल्ट पे भी चला के दिखाता हूँ नारे वंभी हमिषकों नेक्ड कर रहे हैं 12 बोल्ट वाले सप्लाइ से अभी हम इसको ये वाला है हमारा पांच बोल्ट आताव प्लाइका तो यहाँ पर में 5 बोल्ट सप्लाइगा देख एपर आख रहा हूं प्लूथूस मज possession फांच बोल्ट बी यह हमाराा ऑण हो चुका है और यहां पर मैं आपको ब rattling करके बता दे रहा है मैं यहां पर हमारे Bye-volte ऩुक्वी आ रहा है तो अभी मैं इसको गानना प्लेकर करके इसपे दिखा देता हूं तो गाइज यह पेर हो चुका है फाइब बोल्ट में अभी गाइज मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूं देखिए यहां पर हमारा दो स्पीकर्स कनेक्टेड है और मैं जो गाना प्ले कर रहा हूं वो मैं लैप्टॉप से प्ले कर रहा हूं यह देखिए गाइज पांच वोल्ट भी प्ले हो रहा है लेकिन ज्यादा वोल्यूम करने पर यह पावर ओफ हो जा रहा है लो बैटरी बोलके तो कोई इसका दिक्कत वाली बात नहीं है अगर आप इसको लो वोल्यूम बे बजाते हैं एक स्पीकर के साथ तो यह परफेक्ट कर दो दोगाईस तो यह था पांच वोल्ट पे एक स्पीकर को हम तीन इंच वाले स्पीकर को चला के दिखा है जो कि पांच वाट का ही है अभी गाईस हम क्या करेंगे बारा वॉल्ट से जो है हमारा चार इंच यह वाफर है उसको चला के दिखाते हैं आपको तुस्मोड तेयर्ड तो गाइस अभी हमारा चार इंच वाला वोफ़र जो वो कनेक्ट हो चुका है अभी हम म्यूजिक प्ले करते हैं अग्याइज इतना ही ता इस अम्प्लिफायर के बारे में बैसिकली यह वीडियो ऐसा था कि जो आपका कॉमेंट आ रहा था कि कैसे साउंड को बढ़ा हैं तो वेसिकली यह वाला किट को यूज करके आप इसका साउंड को बढ़ा सकते हो और यह जो किट है इसका अगर कोई थोड़ा भी डाउट वगरा रह गया हो आप मुझे बेज जिजक इंस्टाग्राम पे मेसेज कर सकते हैं हर किसी को रिपलाई देने के लिए इस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा और गाइस वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए अपने दोस्त वगेराओं के साथ शेर की और इस फैमिली में जुनने के लिए चानल को जल से चल के साथ इंटरस्टिंग विडियो को साथ तब के लिए अल्ट वेरी वेस्ट वर्योर फुचर